दिशा में दलालों ने एक यौनकर्मी को पीटा, जान से मरने की भी दी धमकी, थाने में शिकायत, एस्टरिस्क। कुलटी, पश्चिम बंगाल asansol कुलटी विधानसभा के नियामतपुर पुलिस फाड़ी अंतर्गत दिशा यौनपल्ली में दलाल चक्र खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। अब तक तो देखा जा रहा था कि दलाल वहां मौज मस्ती के लिए जाने वाले कस्टमरों को ही अपना निशाना बनाते थे, उनको कम पैसों में कम उम्र की यौनकर्मियों के साथ मौज मस्ती के बहाने ले जाते थे, जिसके बाद उनसे जबरन पैसों की छिनतई कर लेते थे, नहीं देने पर उनके साथ मारपीट की घटना को अंजाम देते थे। ऐसे में कई कस्टमर तो अपनी लोकलाज के डर से दलालों के अत्याचार का शिकार हो जाने के बाद खामोश रहने में ही अपनी भलाई समझते थे और कभी दिशा नहीं जाने की प्रण भी ले लेते थे। इनमें से कुछ ऐसे भी कस्टमर थे जिन्होंने दलालों के अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाया, जिस आवाज के तहत पुलिस ने दलालों के खिलाफ कार्रवाई भी की, पर दिशा यौनपल्ली से दलाल चक्र खत्म नहीं हुआ। ऐसे में दिशा की एक यौनकर्मी नियामतपुर पुलिस फाड़ी पहुंची, जहां उसने कुछ दलालों द्वारा उसके साथ मारपीट की घटना को अंजाम देने का आरोप लगाया। पीड़िता ने ये शिकायत की है कि पहले तो एक दलाल ने उसको उसके साथ रहने और उसके साथ संबंध बनाने का दबाव डाला, ये धमकी देते हुए कि अगर वह ऐसा नहीं करती है तो वह उसको दिशा में रहने नहीं देंगे। जब पीड़िता ने दलाल के द्वारा दिए गए प्रस्ताव का विरोध किया तो दलालों के एक दल ने दिशा तीन नंबर गेट के पास उसको घेर कर बेरहमी से पिटाई कर दी और उसे ये धमकी भी दी है कि अगर वह दिशा आती है तो वह उसको जान से मार देंगे। दलालों के द्वारा दिए गए धमकी से डरी और सहमी पीड़िता ने नियामतपुर पुलिस फाड़ी में दलालों द्वारा की गई उसके साथ मारपीट और अत्याचार की शिकायत करते हुए खुद की जान बचाने के लिए गुहार लगाई है। वहीं पुलिस पीड़िता की शिकायत पर पीड़िता के साथ मारपीट करने वालों व उसको जान से मार देने की धमकी देने वाले दलालों को धर दबोचने के लिए छापेमारी कर रही है। बताया जा रहा है कि दिशा में ऐसी कई यौनकर्मी युवतियां हैं जो बाहर से आकर वहां काम कर रही हैं, जिनके साथ भी दलाल कुछ इस तरह का ही व्यवहार करते हैं और उनको डरा धमकाकर उनके साथ रिश्ता तो कायम करते ही हैं, साथ में उनकी मेहनत की कमाई से जबरन अपना हिस्सा भी लेते हैं। ऐसे में पीड़ित यौनकर्मी दिशा स्थित दुर्बार कार्यालय दलालों के खिलाफ शिकायत लेकर पहुंचती हैं, पर उनकी शिकायत पर दुर्बार द्वारा कोई ठोस कदम नहीं उठाने पर पीड़ित यौनकर्मी दलालों के कहर का हर रोज मार झेल रही हैं, जिसमें दिशा में स्थित दुकानदार दलालों का भरपूर तो सहयोग करते ही हैं, साथ में इलाके के कुछ नेता भी उनका सहयोग कर रहे हैं, जिससे दलालों का दिन प्रतिदिन मनोबल बढ़ता जा रहा है और यह मंडी अब धीरे धीरे अपनी अस्तित्व खोती जा रही है। विभिन्न राज्यों से मौज मस्ती के लिए आने वाले कस्टमर भी अब नदारद होते जा रहे।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।